हे हेलो वेलकम दोस्तों, स्वागत करता हूँ फिर से आप सबको आपके अपने इस चैनल में। तो गाइस इस वीडियो के अंदर हम डिटेल्स में डिस्कस करेंगे बिटकॉइन के बारे में और साथ ही में हम यहाँ पर डिटेल्स में बात करेंगे SHIBA INU COIN के बारे में। एंड डिटेल्स में इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे कि एक्जैक्टली SHIBA INU COIN के प्राइस के अंदर आने वाले टाइम में हमें क्या मूवमेंट देखने को मिल सकता है। एंड मेरे हिसाब से आने वाले टाइम में SHIBA INU COIN के प्राइस के अंदर हमें एक अच्छा सा मूवमेंट देखने को मिलेगा। उसके ऊपर पूरा डिटेल्स में इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे और बात करेंगे यहाँ पर SHIBA INU COIN से जुड़ी कुछ लेटेस्ट एंड इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में, जिसके चलते हुए हमें आने वाले टाइम में SHIBA INU COIN के प्राइस अभी जिस पॉइंट के ऊपर चल रहा है यहाँ से हो सकता है कि हमें थर्टी टू फिफ्टी परसेंट तक का जो है मूवमेंट SHIBA INU COIN के प्राइस के अंदर इजीली देखने को मिले। तो पूरा डिटेल्स में इस वीडियो के अंदर आपको सब कुछ पता लग जाएगा, तो फिर आप वीडियो को बिना स्किप के पूरा एंड तक जरूर से देख लेना, ठीक है। बाकी अगर पहली बार चैनल पर विजिट करो, मेक श्योर आपने ऑलरेडी चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया होगा। बाकी सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। सब्सक्राइब अगर आप चैनल को करते हो तो रेगुलर बेसिस में आपको जो है यहाँ पर बिटकॉइन एंड बाकी जितने भी क्रिप्टोज है उनके रिलेटेड जो भी अपडेट्स होती है वो तुरंत आपको हमारे चैनल के ऊपर देखने को मिल जाएगा। एंड टेलीग्राम चैनल को अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को भी जाके आप जरूर से ज्वाइन कर लो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन एंड पिन कमेंट के अंदर देखने को मिल जाएगा, वहां से जाके भी आप जरूर से ज्वाइन भी कर सकते हो, ठीक है। तो बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले बिटकॉइन के बारे में। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बिटकॉइन हो गया या फिर जितने भी ऑल्ट कॉइन्स है ना, हर एक ऑल्ट्स को देखोगे तो हर एक ऑल्ट के प्राइस के अंदर हमें थोड़ा बहुत मूवमेंट देखने को मिल रहा है, जस्ट because bitcoin एक साइडवेज कंडीशन के अंदर अभी इस टाइम पे मूव कर रहा है। तो बाकी यहाँ पर बिटकॉइन के प्राइस के अंदर क्या मूवमेंट हमें नेक्स्ट देखने को मिलेगा उसके ऊपर बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो अगर आप देखोगे बिटकॉइन का प्राइस चल रहा है 16,746 के आसपास। एंड ये जो ट्रेंड लाइन है यहाँ पर मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आप इजीली इस चीज को समझ पाओ। तो ये जो ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन को अगर आप देखोगे तो ऑलरेडी इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर हमें जो है मल्टीपल टाइम्स बिटकॉइन के प्राइस के लिए सपोर्ट देखने को मिला है। जैसे कि पहले जब बिटकॉइन के प्राइस इसी जोन से, यहाँ पर ये जो जोन था 16,873, यहाँ से जब बिटकॉइन के प्राइस ने रेजिस्टेंस लिया, after taking resistance from that zone, यहाँ से प्राइस डायरेक्टली नीचे आया। नीचे आने के बाद हमें जो है प्राइस के लिए इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर एक सपोर्ट देखने को मिला। एंड जब प्राइस ने यहाँ पर एक सपोर्ट लिया, आफ्टर that price थोड़ा ऊपर निकलने की कोशिश किया प्राइस ने, बट यहाँ पर प्राइस जो है साइडवेज कंडीशन के अंदर हमें देखने को मिला और फिर से हमें प्राइस जो है इसी जोन के आसपास प्राइस के लिए एक बार सपोर्ट देखने को मिला। And after taking support over that zone, यहाँ से हमें फिर से प्राइस के अंदर मूवमेंट देखने को मिला। एंड प्राइस ने जो हाई लगाया था वो लगाया था समवेयर अराउंड 16,800 के आसपास, जहां पर हमें अभी इस टाइम पे बिटकॉइन के प्राइस के लिए एक मेजर रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। एंड फिर से हमें जो है प्राइस के अंदर थोड़ा ड्रॉप डाउन देखने को मिला। एंड अगेन फिर से प्राइस थोड़ा ऊपर निकलने की कोशिश की प्राइस, लेकिन अभी इस टाइम पे फिर से हमें प्राइस के अंदर ड्रॉप डाउन देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो बिटकॉइन के प्राइस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है ना कि ये जो ये जो ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन बिटकॉइन के प्राइस के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर इसी ट्रेंड लाइन के नीचे अगर बिटकॉइन इसको ब्रेक कर देता है तो हमें नेक्स्ट बिटकॉइन के प्राइस देखने को मिलेगा 16,642 के आसपास। एंड लेटर ऑन हमें प्राइस जो है समवेयर अराउंड 16,526 के आसपास देखने को मिलेगा, ठीक है। तो 16,500 26 यहाँ पर एक कैंडल की वीक से हमें सपोर्ट देखने को मिल सकता है। अगर प्राइस इस जोन को ब्रेक करता है, लेटर ऑन अगर इसी जोन को भी ब्रेक कर देता है 16,642, देन हमें प्राइस जो है 16,500 के आसपास इजीली देखने को मिल जाएगा। तो कितना पॉसिबिलिटीज है कि प्राइस इसी जोन को ब्रेक कर दे, तो मेरे हिसाब से तो प्राइस अभी इस टाइम पे बिटकॉइन का इस जोन को ब्रेक करने के बाद प्राइस यहाँ से हमें थोड़ा फर्दर और भी नीचे देखने को मिल सकता है। बट बिलो दिस ये जो जोन है 16,600, इससे नीचे मैं अभी इस टाइम पे बिटकॉइन के प्राइस का एक्सपेक्टेशन नहीं रख रहा हूँ। अगर कोई भी फाट्स निकल के आती है, जैसे कि ओकेक्स को लेकर जो भी फाट्स अभी इस टाइम पे मार्केट के अंदर हमें देखने को मिल रहा है, तो इसके चलते हुए हो सकता है कि हमें मार्केट के अंदर एक अच्छा सा ड्रॉप डाउन देखने को मिले, ठीक है। तो अब इस टाइम पे जितने भी फाट्स मार्केट के अंदर है उन फाट्स को अगर आप देखोगे तो उन फाट्स के चलते हुए आपको किसी भी कॉइन के अंदर ज़्यादा यहाँ पर लॉन्ग में नहीं जानी, और अगर आप किसी भी कॉइन के अंदर लॉन्ग पोजीशन ओपन भी कर रहे हो तो फिर स्टॉप लॉस का यूज़ आप ज़रूर से कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए पर हम बात कर लेते हैं सबसे पहले SHIBA INU COIN के बारे में। जैसे कि वीडियो के स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बोला था कि SHIBA INU COIN अब इस टाइम पे जो है यहाँ पर थोड़ा ऊपर जा सकता है, तो इसके पीछे एक्जैक्टली रीजन क्या है। तो सबसे पहला जो रीजन है SHIBA INU का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है उसके अंदर अगर आप आओगे तो फिर यहाँ पर देख सकते हो Shib becomes one of the most watched crypto assets in Binance during 2022 next to Bitcoin and Ethereum. तो यहाँ पर क्या होता है ना कि अगर आप क्रिप्टो की बात करते हो तो क्रिप्टो के बात होते ही यहाँ पर सबसे पहले जो बात आती है वो आती है बिटकॉइन या फिर इथेरियम की, ठीक है। तो उसके बाद जो यहाँ पर मीम टोकन के बेस में जो भी टोकन हमें देखने को मिलता है वो है SHIBA INU COIN. तो SHIBA INU COIN हमें जो है यहाँ पर थर्ड नंबर के ऊपर देखने को मिला है। एज we all know 2022 जो है यहाँ पर कंप्लीट होने वाला है। तो 2022 में यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है यहाँ पर वॉच किया गया है SHIBA INU COIN को, व्हिच इज़ नॉट बिलीवेबल, क्योंकि अगर आप देखोगे तो ऑलरेडी मार्केट के अंदर बहुत सारे ऐसे fundamentally strong projects and tokens भी है जिनको भी लोग वॉच लिस्ट कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर बिटकॉइन एंड इथेरियम के बाद हमें जो है शिबा के अंदर इतना ज़्यादा जो है यहाँ पर फैन बेस देखने को मिला है। अगर यहाँ पर लोग ज़्यादा इसको वॉच लिस्ट कर रहे हैं, ज़्यादातर लोग अगर इसको देख रहे हैं, दैट मीन्स कि बहुत सारे लोगों का यहाँ पर होल्डिंग्स है या फिर बहुत सारे लोग अभी इस टाइम पे जो है इसके अंदर अपना होल्डिंग भी बना सकते हैं, ठीक है। तो जिसके चलते हुए आने वाले टाइम में हमें प्राइस के अंदर एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिलेगा। एंड शिबा इकोसिस्टम को अगर आप देखोगे ना तो शिबा इकोसिस्टम के अंदर यहाँ पर तीन टोकन है, जैसे कि बोन, लीश एंड शिब। तो बोन को अगर आप देखोगे तो बोन अभी इस टाइम पे करंटली बोन टोकन जो है यहाँ पर बहुत सारे एक्सचेंजेस के ऊपर लिस्ट हो रही है। तो बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि बोन बहुत जल्द बाइनेंस के अंदर भी लिस्ट हो सकता है। अगर बाइनेंस में बोन लिस्ट होता है तो फिर इन दैट केस हमें जो है बोन के अंदर भी एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो अभी इस टाइम के लिए फॉर now बाइनेंस में लिस्ट होने से पहले अगर आप कोई से भी बोन को परचेज कर रहे हो तो मेरे हिसाब से मैं किसी को यहाँ पर सजेस्ट नहीं करूंगा किसी भी चीज़ को परचेज करने के लिए। बाकी मर्जी आपकी है, बाकी अगर आप परचेज भी कर रहे हो तो फिर आपको स्मॉल अमाउंट में परचेज करके रखनी है, क्योंकि बाइनेंस के ऊपर जब भी लिस्ट होगा बोन तब हमें जो है बोन के अंदर भी एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ऑलरेडी बोन को लेकर बहुत सारे एक्सचेंजेस है जिन्होंने ऑलरेडी बोन को अपने यहाँ पर एक्सचेंज के ऊपर जो है लिस्ट कर दिया है। तो हो सकता है कि SHIBA INU COIN को जैसे बाइनेंस ने लिस्ट किया था वैसे ही बोन को बहुत जल्द यहाँ पर बाइनेंस लिस्ट भी कर सकता है, ठीक है। तो चलिए पर हम डिटेल्स में बात कर लेते हैं चार्ट के थ्रू एक्जैक्टली प्राइस के अंदर क्या मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। ये मैंने वन डे के चार्ट ओपन करके रखा हुआ है SHIBA INU COIN का। तो वन डे के टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे ना तो वन डे के टाइम फ्रेम में हमें जो है अभी इस टाइम पे SHIBA INU COIN का प्राइस देखने को मिल रहा है somewhere around zero point four times five times zero eight seven zero के आसपास। तो अभी जिस जोन के आसपास प्राइस चल रहा है ना, इसी जोन को अगर आप देखोगे तो ऑलरेडी यहाँ से हमें मल्टीपल टाइम्स प्राइस के लिए मूवमेंट देखने को मिला है। सबसे पहले तो यहाँ पर ये जो मूवमेंट लिया था ना प्राइस ने, सबसे पहले इस जोन के आसपास भी हमें एक बार प्राइस देखने को मिला था, जहां पर प्राइस ने इसी जोन के आसपास कंसोलिडेट किया एंड आफ्टर that हमें जो है प्राइस के अंदर यहाँ से एक अच्छा सा मूवमेंट देखने को मिला है। अगर आप यहाँ पर ये जो मूवमेंट है, इस मूवमेंट को अगर आप काउंट करोगे तो समवेयर अराउंड इसी जोन से हमें जो है प्राइस के अंदर समवेयर अराउंड 119% का मूवमेंट जो है हमें शिबा के अंदर देखने को मिला था। अभी इस टाइम पे नेक्स्ट ये जो जोन है, जिस जोन के आसपास SHIBA INU COIN अपना सपोर्ट को सस्टेन कर रहा है zero point five time zero eight double one के आसपास, इसी जोन के आसपास क्या है ना कि अभी इस टाइम पे फिर से अगर प्राइस रिटेस्ट करता है, रिटेस्ट होने के बाद अगर SHIBA INU COIN के प्राइस जो है इसी जोन को यहाँ पर एज ए सपोर्ट जो है इसको कंसीडर करता है और यहाँ पर सपोर्ट सस्टेन करता है, तो नेक्स्ट हमें यहाँ से प्राइस के अंदर एक अच्छा सा मूवमेंट देखने को मिलेगा। एंड सेकंड थिंग क्या है कि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये जो ट्रेंड लाइन है, इसी ट्रेंड लाइन को, ये जो ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन को अगर आप देखोगे तो इस ट्रेंड लाइन से हमें multiple times already Shiba Inu coin के प्राइस के लिए रेजिस्टेंस देखने को मिला है। तो मैंने यहाँ पर बिगर टाइम फ्रेम इसलिए लिया है ताकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो SHIBA INU COIN के अंदर बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट उन्होंने करके रखा हुआ है, तो उनके लिए जो है यहाँ पर थोड़ा हेल्पफुल भी हो जाएगा, ठीक है। एक्जैक्टली अगर आप देखोगे तो यहाँ पर इसी ट्रेंड लाइन से रेजिस्टेंस लेने के बाद हमें प्राइस के अंदर ड्रॉप डाउन देखने को मिला। सिमिलर काइंड ऑफ यहाँ पर भी हमें देखने को मिला, डीसी जोन के आसपास भी हमें जो है यहाँ पर रिजेक्शन देखने को मिला है। तो अभी इस टाइम पे नेक्स्ट क्या होगा कि प्राइस अगर यहाँ से ये जो जोन है, इस जोन के आसपास अगर प्राइस यहाँ पर अपना रिटेस्ट करने के बाद यहाँ पर अपना सपोर्ट को सस्टेन करता है तो यहाँ पर चांसेस 60% ऐसा चांसेस है कि प्राइस जो है इसी ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देगा and after breaking this trend line यहाँ पर सपोर्ट लेने के बाद हमें प्राइस के अंदर एक अच्छा सा मूवमेंट देखने को मिलेगा, जो कि हमें नेक्स्ट जो है SHIBA INU COIN के price zero point four time zero two one six four के आसपास देखने को मिल सकता है। ये अब सुनने में बहुत ज़्यादा यहाँ पर जो है आपको ऑकवर्ड भी लग रहा होगा, बट यहाँ पर ऐसे मूवमेंट जो है हमें ज़रूर से प्राइस के अंदर देखने को मिल सकता है इन कमिंग डेज, ठीक है। होप सो कि आपको यहाँ पर शिबा के बारे में समझ में आ गया होगा कि एक्जैक्टली SHIBA INU COIN के प्राइस के अंदर आने वाले टाइम में क्या मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। जो भी मैं आपको बोल रहा हूँ इस चीज़ को जो है आप अपने पास नोट डाउन करके भी रख सकते हो, बाद में आप मुझे जो है जो है ट्विटर के अंदर भी ज़रूर से शेयर भी कर सकते हो, ठीक है। तो अभी बात करते हैं यहाँ पर रिसेंटली यहाँ पर करंटली क्या शिबा के प्राइस के अंदर हमें मूवमेंट देखने को मिलेगा और करंटली क्या हमें SHIBA INU COIN के प्राइस के अंदर और भी एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है या नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने वन आवर के टाइम फ्रेम को ओपन करके रखा हुआ है। तो वन आवर के टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे तो वन आवर के टाइम फ्रेम में भी हमें सिमिलर काइंड ऑफ यहाँ पर प्राइस के अंदर थोड़ा डाउनफॉल देखने को मिलेगा, जो कि अगर आप देखोगे तो ऑलरेडी इसी जोन से यहाँ पर पहले भी हमें मूवमेंट देखने को मिला था। तो यहाँ से हमें एक रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है ट्रेंड लाइन से, जो कि ट्रेंड लाइन ऑलरेडी हमें यहाँ से इसी ट्रेंड लाइन पे जो है हमें रेजिस्टेंस देखने को मिला है। तो अभी इस टाइम पे प्राइस फिर से नीचे आ रहा है, that means कि यहाँ से प्राइस हमें इसी ट्रेंड लाइन के आसपास जो है देखने को मिलेगा और यहाँ से रेजिस्टेंस लेने के बाद हमें प्राइस के अंदर फिर से थोड़ा ड्रॉप डाउन देखने को मिलेगा, जो कि एक्सपेक्टेड है zero point five time zero eight three nine के आसपास हमें प्राइस देखने को मिल सकता है, ठीक है।
तो अभी इस टाइम के लिए फॉर नाउ थोड़ा वेट एंड वॉच करो SHIBA INU कॉइन के अंदर। और यहाँ पर ये जो ट्रेंड लाइन है ना, ये जो जोन है, ये जो हॉरिजॉन्टल सपोर्ट है, ये सस्टेन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये ब्रेक हो रहा है तो नेक्स्ट हमें यहाँ से प्राइस के अंदर मूवमेंट ज़रूर से देखने को मिलेगा। अभी इस टाइम पे जब भी बिटकॉइन के प्राइस के अंदर थोड़ा मूवमेंट हमें देखने को मिलेगा, यानी कि पॉजिटिव मोमेंटम होगा मार्केट के अंदर, तब हमें ज़रूर से SHIBA INU कॉइन के प्राइस के अंदर भी मूवमेंट इजीली देखने को मिल जाएगा। तो शिबा के ऊपर यहाँ पर बहुत सारे लोगों के क्वेरीज एंड क्वेश्चन आते हैं SHIBA INU कॉइन के ऊपर बात करने के लिए, तो मैंने सोचा कि मैं डिटेल्स में बात कर लेता हूँ कि एक्जैक्टली प्राइस के अंदर क्या मूवमेंट हो सकता है। बाकी किसी का भी कोई भी कन्फ्यूजन या फिर डाउट होगा किसी भी चीज़ को लेकर कमेंट सेक्शन के अंदर भी आप मुझे जरूर से बता सकते हो। और मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।